नमस्ते शायद इतनी ठंड में पहली बार परिक्षा पे चर्चाप हो रही है आम तोर पर फरवरी में करते हैं लेकिन अब विचार आया कि आप सब को 26 जन्वरी का भी लाब मिले फाइदा उठाया ना जो बहार के हैं उन्होंने गहे थे करतावे पप्पे कैसा लगा बार अच्छा लगा अच्छा गर जाके क्या बताएंगे कुछ नहीं बताएंगे अच्छा साथियों समय ज़्यादा लेता नहीं हूँ मैं लेकिन मैं इतना जरूर कहूंगा कि ये परिक्षा पे चर्चा मेरी भी परिक्षा है और देश के कोटी कोटी विध्यार्थी मेरी परिक्षा ले रहे है और मुझे ये परिक्षा दिने में खुशी होती है आनन दाता है क्योंकि मुझे जो सवाल मिलते हैं लाखों की तादाद मैं भहुत प्रोएक्टिव ली बच्चे सवाल पूछते हैं अपनी समस्या बताते हैं व्यक्तियत पीड़ा भी बताते हैं मेरे लिए बड़ा सोभाग्य है कि मेरे देश का युवा मन क्या सोचता है कि इन उल्जनों से गुजरता है देश से उसके अपिक्षा है क्या है सरकारों से उसके अपिक्षा है क्या है उसके सपने क्या है संकल्प क्या है याने सचमुच मेरे लिए ये बहुत बड़ा खजाना है और मैं तो मेरी सिस्टिम को कहा हुआ है कि इन सारे सवालों को इखटा करके रखिए कभी 10-15 साल के बाद मुखा मिलेगा तो उसको सोशल साइंटिस्टों के दुवारा उसका एनालीसिस करेंगे और पीडी बदलती जाती है वैसे स्थितियां जैसे बदलती जाती है वैसे उनके सपने उनके संकल्पों की सोच कैसे बहुत माइक्रो तरीके से बदलती है इसका एक बहुत बड़ा फिसिस शायद ही यतना सेंपल किसी का पात नहीं होगा जी तक आप लोग मुझे सवाल पूछ करके भेजते हैं चलिए लंबी बाते नहीं करते हैं मैं चाहूंगा कि कहीं से शुरू करें तक हर बार मेरे पर एक शिकायत आती है किसाब ये कारकम बहुत लंबा चलता है आपका क्यामत है लंबा चलता है लंबा चलना चाहिए अच्छा मुझे और कोई काम करना नहीं है अच्छा ठीक है आपकी के लिए हूँ पताईए क्या करेंगे कौन पहले पूछते हैं माननिय प्रधानवंत्री जी आपका प्रेरक एवं ज्यान वर्दक उद्बोधन सदैव हमें सकारात्मक उर्जा एवं विश्वास से भर देता है आपके ब्रिहद अनुभव एवं ज्यान पूर्ड मार्ग दर्शन की हम सब उत्सुक्ता से प्रतीक्षा कर रहे हैं माननिय आपके आशिरवाद एवं अनुमति से हम इस कायरेक्रम का शिभारम करना चाहते हैं धन्यवाद मान्यवर माननिय प्रधान मंत्री जी अपने समरिध्य सांस्कृतिक विरासत और स्थापत्य सौंदर्य के लिए प्रसिद्ध शहर मदुरई से अश्विनी एक प्रशन पूछना चाहती है अश्विनी कृपयापना प्रशन पूछिए Honorable Prime Minister Sir, Namaskar My name is Ashwini I am a student of Kendra Vidyalia No. 2 Madurai, Tamil Nadu My question to you sir is How do I deal with my family disappointment if my results are not good? What if I don't get the marks I am expecting? Being a good student is also not an easy job Expectations of others become so high That the person who is giving exam gets so much stress And they go into depression Nowadays, it is common for students to cut their hands and become irritated And there is no one they could trust with their feelings Kindly guide me on this Thank you sir Dhanyavad Ashwini Honorable Prime Minister Sir, Navteesh Dagur hails from the heart of India's capital Delhi The imperial seat of several empires with his charming blend of a grand medieval history And amazing architectural style Navteesh is seated in the hall and wishes to discuss an identical issue through his question Navteesh, please ask your question Good morning, Honorable Prime Minister Sir I am Navteesh Jagur of Kendra Vidyalia, Pitampura, Delhi region Sir, my question to you is How do I deal with my family's situation when my results are not good? Kindly guide me sir Thank you very much Thank you Navteesh Maneya Pradhan Mantri Ji Sansar ko shanty aur karuna ka sandesha dene waale Bhagwan Buddha, Guru Govind Singh Tathah Vardhaman Mahavir ki janmabhumi Pradjain Nagar Patna se Priyanka Kumari Kuch isi prakara ki sumashya se juj rahi hai और आपka मार्ग दर्शन चाहती है Priyanka, क्रिपे आपना प्रशन पूछिए Namaste, मानिय परधान Mantri Ji मेरा नाम Priyanka कुमारी है मैं रभीन बाली का प्लस्तू विद्याले से राजेन अनगा पटना से इगार्वी की छात्रा हूँ मेरा प्रशन यह है कि मेरे परिवार में सब अच्छी नमर से पास हुए है मुझे भी अच्छा नमर लाना है इसके लिए मैं तनाम में चली गई हूँ इसके लिए आप मुझे मार्ग दर्शन धान्यवाद धान्यवाद Priyanka माननिय प्रधान Mantri Ji अश्विनी, नव्टेश, एवं प्रियंका यहाँ महसूस करते है कि यहाँ महाद्वपूर्ण मुद्दा कई छात्रों को प्रभावित करता है और इसे हल करने के लिए आपका मार्ग दर्शन चाहते है अश्विनी आप क्रिकेट खेलती है क्या क्रिकेट में गूगली बॉल होता है निशाना एक होता है, दिशा दूसरी होती है मुझे लगता है कि आप पहले इपॉल में मुझे आउट करना चाहती हो अगर परिवार के लोगों के आपके से बहुत अपिक्षा होना बहुत स्वाबावी कहने है और उसमें कुछ गलत भी नहीं है लेकिन अगर परिवार के लोग अपक्षा है सोशल स्टेटस के कारण कर रहे हैं तो वो चिंता का विशे है उनका सोशल स्टेटस का उन पर इतना दबाव होता है उनके मन पे इतना परभाव होता है उनको लगता है कि जब सोसाइटी में जाएंगे तो बच्चों के लिए क्या बताएंगे अगर बच्चे भीख है तो कैसे उनके सामने चर्चा करेंगे और कभी कभी माबाब भी आपकी क्षमिता को जानने के बावजुद भी अपने सोशल स्टेटस के कार अपने आसपास के साथियों दोस्तों में कलब में जाते हैं सोसाइटी में जाते हैं कभी ताला में कपड़े दोए जाते हैं बैठते हैं बाते करते हैं बच्चों की बाते निकलती हैं फिर उनको एक इन्फिर्टी कॉंप्लेक्स आता है और इसलिए महार बहुत बड़ी-बड़ी बाते बता देते हैं अपने बच्चों के लिए और दीरे-दीरे वो इंटर्नलाइज कर लेते हैं और फिर घर में आकर के भी वही अपिक्षाई करते हैं और समाज जीवन में यह सहच प्रभृत्ति बनी हुई है दूसरा आप अच्छा करेंगे तो भी हर कोई आपसे नई अपिक्षा करेगा हम तो राजनीती में हैं हम कितने ही चुनाओं क्यों नहीं जीत लें लेकिन ऐसा दबाव पैदा किया जाता है कि हमें हार नहीं नहीं है दो सो लाए है तो बोले दाई सो क्यों नहीं लाए दाई सो लाए तो तीन सो क्यों नहीं लाए तीन सो लाए तो साड़े तीन सो क्यों नहीं लाए चारों तरफ से दबाव बनाये जाता है लेकिन क्या हमें इन दबावों से दबना चाहिए क्या पल भर सोचिए कि आपको जो दिन भर कहा जाता है चारों तरफ से जो सुना जाता है उसी में अपना समय बर्बाद करेंगे कि आप अपने भीतर देखेंगे अपनी क्षमता अपनी प्रावरेटी अपनी आवश्रक्ता अपने इरादे थोड़ा हर अपेक्षाओं को उसके साथ जोड़िए आप कभी क्रिकेट मैच देखने गए होंगे तो आपने देखा होगा कि कुछ बैश्मन खिलने के लिए आते ह है और पूरा स्टेडियम हजहरों लोग होते हैं स्टेडियम में वे चिलाना सरू करते हैं चौका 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 सिक्षा क्या वो ओडियंस की डिमांड के उपर चौक्य और चौक्य लगाता है क्या ऐसा करता है कि कोई प्लेयर चिलाते रहे कितना ही चिलाते रहे उसका ध्यान उस बॉल पर ही होता है जो आ रहा है उस बॉलर के माइन को स्टेडी करने की कोशिश करता है और जैसा बॉल है वैसे ही खेलता है न की ओडियन्स चिलाता है फोकस रहता है अगर आप भी अपनी एक्टिविटी में फोकस रहते हैं तो या लो आपके जो कुछ भी दबाव बनता है आप एक्षाय बनती है कभी ने कभी आप उसको मिटवित करेंगे आप उस संकटों से बहार आजाएंगे और इसलिए मेरा आपसे आगरह होगा कि आप दबावों के दबावों में न रहें हाँ कभी कभी दबाव को एनालिसिस कीजिए कहीं ऐसा तो नहीं है कि आप स्वयम के भी से में अंडरेस्टिमेट कर रहे हैं आपके एक्षंता बहुत ह है लेकिन आप खूद ही इतने डिफिरेस्ट मेंटालिटी के हैं कि नया करने के लिए चोसोते नहीं तो कभी-कभी वह अपेक्षाएं बहुत बड़ी ताकत बन जाती है बड़ी उर्जा बन जाती है और इसलिए अपेक्षाएं माबाप को क्या करना है वहने पहले ही कहा सामाजी दमाओ में माबा अपने बच्चों पर दबाओ ट्रास्पर नहीं करना चाहिए लेकिन बच्चों ने अपनी क्षमता से कम भी अपने आपको नहीं आ करना चाहिए और दोनों चीजों की बर्द देंगे तो मुझे पक्का विश्वात है कि आप ऐसी समस्याओं को भ मानन ये प्रधान मंत्री जी आपका कोटी कोटी धन्यवाद आपके प्रेरक वच्चनों से अभिभावों को का अपने बच्चों के लिए समझने का मार्ग मिला है मानन ये प्रधान मंत्री जी चमबा प्रकृति के अंचुए सौंदर्यों को समेटे भारत के पैरिस के रूप में प्रसेद परवर्तिय नगर है चमबा हिमाचल प्रदेश से आरूशी ठाकुर अभासी माध्यम से हमसे जूड रही है आरूशी क्रिप्या अपना प्रशन पूछे माननिय प्रधान मंत्री जी नमश्कार मेरा नाम आरूशी ठाकुर है और मैं केंद्रे विद्याले बनी खेग धलाजी जिलाचंबा की कक्षा ग्यारनी की छात्रा हूँ माननिय मेरा आपसे यह प्रशन है कि परिक्षा के दौरान जो बात मुझे सबसे जादा परिशान करती है वो यह है कि मैं पढ़ाई कहां से शुरू करूँ मुझे हमेशा लगता है कि मैं सब कुछ भूल गई हूँ और मैं इसी के ही बारे में सोचती रहती हूँ जो मुझे काफी तनाव देता है कृपय कर्व मार दर्शन कीजिए धन्यवाद सर धन्यवाद आरुशी माननिय प्रधान मंत्री जी भारत में धान का कटोरा के नाम से प्रसिध राजिय चटिसगड की राजधानी है राइपूर राइपूर की अदिती दिवान इसी समस्या पर अपनी मन की जिग्यासा का समाधान चाहती है अदीती अपना प्रश्ण पूछिए माननिये प्रधान मंत्री जी नमस्कार मेरा नाम अदीती दिवान है और मैं कृष्णा पब्लिक स्कूल रायपुर 36 गड़ मैं कक्षा बारवी की छात्रा हूं मेरा आपसे यहाँ प्रश्ण है कि मैं इस बात को लेकर चिंतित रहती हूं कि मुझे बहुत कुछ करना है लेकिन अंतिम तक मैं कुछ भी नहीं कर पाती हूं क्योंकि मेरे पास बहुत सारे कार्य होते हैं यदि मैं अपना कोई कार्य समय पर पूरा कर भी लूँ तो और ज्यादा परिशान हो जाती हूँ क्योंकि फिर अन्यकारियों को करने में या तो बहुत ज्यादा देर लगा देती हूँ या तो उन्हें आगे तक के लिए टाल देती हूँ मैं यह जानने के लिए उच्छुक हूँ कि मैं अपने सारे काम सही समय पर कैसे पूरे करूँ धन्यवाद धन्यवाद अदिती, मानेनिय प्रधान मंत्री जी आरूशी और अदिती अपनी परीक्षा की तैयारी एवं समय के सदुपियोग पर आपका मार्ग दर्शन चाहते हैं कृप्या उनकी समस्या का समाधान करें मानेनिय प्रधान मंत्री जी देखिए सिरफ परीक्षा के लिए नहीं वैसे भी जीवन में ताइम मेनेजमेंट की प्रती हमें जागरुक रहना चाहिए परीक्षा और नो परीक्षा आपने देखा होगा काम का धेर क्यों हो जाता है काम का धेर इसलिए हो जाता है समय पर उसको किया नहीं इसलिए और काम करने की कभी ठकान नहीं होती है काम करने से संतोष होता है काम नव करने से ठकान लगती है सामने दिखता है अरे इतना सारा काम इतना सारा काम रुशी की ठकान लगती है करना सुरू करें दूसरा आप कभी कागज पे अपना पैंसिल लेके डायरी पे लिखिए एक हपते भर आप नोट कीजिए कि आप अपना समय कहां बिताते हैं अगर पढ़ाई भी करते हैं तो कितना समय किस विशे को देते हैं और उसमें भी शॉटकट धुगते हैं कि बेसिक में जाते हैं बारिक्यों में जाते हैं थोड़ा अपना एक एनालिसेस कीजिए मैं पक्का मानता हूँ कि आपको ध्यान में आएगा कि आप जो आपकी पसंद की चीजे हैं उसी में सबसे ज़्यादा समय लगाते हैं और उसी में खोए रहते हैं फिर तीन विशे ऐसे हैं जो कम पसंद है लेकिन जरूरी है वो फिर आपको बोज नंग लेगा मैंने दो दो घंटे मेहनत की लेकिन यह तो हुआ नहीं और इसलिए आप सिरफ पढ़ना दो घंटे ऐसा नहीं लेकिन पढ़ने में भी जब फ्रेश माइंड है तब जो सबसे कम पसंद विशे हैं आपको सबसे ज़्यादा कठीन लगता है ताई किजिए पहली 30 मिनिट इसको फिर एक पसंद की वाला विशे है 20 मिनिट उसको फिर थोड़ा कम पसंद वाला 30 मिनिट उसको आप ऐसा स्लैब बनाईए तो आपको रिलेक्शेशन भी मिलेगा और आपको धीरे धीरे उन विशेव पर रूची बढ़ेगी जो आप नॉर्मली टालते हैं और अच्छे विशे में खोई रहते हैं और समय भी तो बहुत जाता है आपने देखा होगा आप मैंसे जो लोग पतंग चगाते होंगे मैं जो बत्मन में बहुत शौक था पतंग की जो माजा होता है दागा होता है वो इंसन क्या करेगा यूं यूं फीचेगा प्लागा ताकत लगाए घौ है ऐसा नहीं करेगा वो दिरे से एक एक तार को पकड़ने कोशिश करेगा कि खुलने का रास्ता कहा है और फिर दीरे दिरे दिरे खोलेगा तो इतना बड़ा गुच्छा भी आराम से खुल जाएगा और सारा माजा सारा धागा एक जैसी जरूत है वैसा उसके हाट लग जाएगा हमें भी उस पर जोर जो बर्दस्ति नहीं करनी है आराम से सोलूशन निकालना है और अगर आराम से सोलूशन निक अवास है कि आप उसको बड़े धंग से करेंगे दूसरा कि आपने कभी घर में अपनी मां के काम को अब्ज़र्व किया है क्या यह तो आपको अच्छा लगता है कि जैसे स्कूल जाए तो माने सब रेडिर करके रखा था सुबह स्कूल जाना था तो माने सब तयार करके रख दिया था लगता तो बहुत अच्छा है लेकिन क्या कभी अफजर्व किया है कि मां का टाइम मैनेजमेंट कितना बढ़िया है उसको पता है सुबह ये है तो मुझे 6 बजे ये करना पड़ेगा साड़ी 6 बजे ये करना पड़ेगा उसको 9 बजे जाना है तो ये करना पड़ेगा वो 10 बजे घर आएगा तो ये करना पड़ेगा यानि इतना perfect time में जे management मा का होता है और जब कि काम सबसे ज़्यादा माग करती रहती है लेकिन किसी काम में उसको बोज अनुपकी होता है ठक गई बहुत काम है बहुत ज़्यादा ऐसा नहीं करती है क्यों उसे मालूम है कि मुझे इतने घंटे में यह यह तो करना है और जब एक्स्ट्रा टाइम मिलता है तब भी वो चूप नहीं बैठती कुछ नों कुछ अपना क्रियेटिव एक्टिविटी करती रहती है सुई धाका लेके बैठ जाएगी कुछ नों करती रहेगी रिलेक्श करने के लिए भी उसने विवस्ता रखती है अगर मा की गतिविदी को धंग से अपजर करोगे तो भी आपको एज एस्टूदेंट अपना टाइम मेनेजमेंट का महत्व क्या होता है और टाइम मेनेजमेंट ने दो गंटे चार गंटे तिन गंटे ये नहीं माइक्रो मेनेजमेंट चाहिए किस विशय को कितना टाइम देना है किस काम को कितना टाइम देना है और इतना बंधन भी नहीं डालने है कि बस छे दिन तक ये करूंगा ही नहीं क्योंकि मुझे पढ़ना है फिर तो आप थक जाओगे आप धंग से उसको डिस्टिबूट कीजिये समय को जरूर आपको अलाब होगा धन्यवाद Thank you Honorable Prime Minister Sir for guiding us to be methodical and systematic in order to be an effective student Honorable Prime Minister Sir Rupesh Kashyap hailing from Bastard district of Chhattisgarh is known for its distinctive tribal hour the enchanting Chitrakut waterfalls in the finest quality of bamboo Rupesh is present here with us and needs your advice on a topic that is of vital significance Rupesh please ask your question Good morning Honorable Prime Minister Sir my name is Rupesh Kashyap I am a student of class 9 from Swami Atmanan government English camera house but cheaper like I am from Swami Atmanan government English medium school Darwa district Buster Chhattisgarh Sir my question is how can I avoid unfair means in exams Thank you sir Thank you Rupesh Honorable Prime Minister Sir from the heritage city of Jagannath Puri the spiritual capital of Odisha famed for its magnificent corn shape layout Rath Yatra and Seren beaches Tanmay Biswal seeks your guidance on a similar issue Tanmay please ask your question Honorable Prime Minister Sir Namaskar My name is Tanmay Biswal I am a student of Javanavadai Vidyalay Konaark Puri Odisha My question to you Sir is How to eliminate cheating or copying activities of the students during examination Kindly guide me on this Thank you Sir Do you have any questions? Do you want to ask us to answer this question Yes Sir Good evening The way we do I am happy What did we do I am happy and I can give that परिशा में जो गलत प्रक्टिसिस होती हैं, माल प्रक्टिसिस होती हैं, उसका कोई रास्ता खोजना चाहिए, खास करके जो महनती विद्यारती होते हैं, उनको जुरूर इसका बहुती चिंता रहती है, कि मैं इतनी महनत करता हूँ, और यह चोरी करकर के, कौपी करकर के, नकल करके अपना गाड़ी चला लेता है, पहले भी शायद चूरी तो करते होंगे लोग, नकल तो करते होंगे लेकिन छुप छुप करके करते होंगे अब तो बड़े गर्व से कहते हैं कि आज सूपरवाजर को बुद्ध वना दिया यह जो मुल्यों में बड़लावाया है तो बहुत खतरनाक है और इसलिए समाज यह सच यह हम सब को सोच रहा होगा दूसरा अनुभवाया है कि कुछ कुल या कुछ ऐसे टीचर्स जो टूशन क्रासिस चलाते हैं उनको भी लगता है कि मेरा स्टूडन अच्छे तरह से निकल जाए क्योंकि मैंने उसके माबाप से पैसे लिये हैं कोचिंग करता था तो वह भी उसको गाइड करते हैं मदद करते हैं करते हैं ना ऐसे टीचर होते हैं ना नहीं होते हैं और उसके कारण भी दूसरा मैंने देखा है कुछ स्टूडेंट पढ़ने में तो टाइम निर्गात हैं लेकिन नकल करने के तरीके ढूनने में बिड़े क्रियेटिव होते हैं उसमें घंटे लगा देंगे वो कापली बनाएंगे तो उसनी छोटे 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 अक्षर होगी बनाएंगे कभी कभी तो मुझे लगता है कि इसके बजाए उन नकल के तरीके नकल की टकनीक उसमें जितना दिमाग खापाता है और बड़े क्रियेटिव होते हैं ये चोरी करने वाले इसके बजाए अगर उत्तरा ही समय उसी क्रियेटिविटी को टैलेंट को सीखने में लगा देता तो शायद अच्छा कर पा था किसे ने उसको गाइड करना चाहिए था किसे ने उसको समझाना चाहिए था दूसरा ये बात समझ के चले अब जिन्दगी बहुत बदल चुकी है जगत बहुत बदल चुका है और इसलिए ये बहुत आवशक है कि एक एक एक्जाम से निकले मतलब जिन्दगी निकल गई ये संभव नहीं है जी आज आपको डगर डगर हर जगा पर कोई एक्जाम देनी पड़ती है कितनी जगा पर नकल करोगे जी और इसलिए जो नकल करने वाला है वो शायद एक आदो एक्जाम को तो निकल जाएगा लेकिन जिन्दगी कभी पार नहीं कर पाएगा नकल से जिन्दगी नहीं बन सकती है हो सकता है एक्जाम में मार्स इधर उदर करके ले आए लेकिन कहीं कहीं तो क्वेस्चनिबल होगा ही और इसलिए ये बातामन हम को बनाना होगा कि एक आद एक्जाम में तुमने नकल की हो गया तुम निकल गये लेकिन आगे चल करके शायद तुम जिन्दगी में फसे रहोगे दूसरा जो विद्यार्थी कड़ी मेहनत करते हैं उनसे में मैं कहूंगा कि आपकी मेहनत आपकी जिन्दगी में रंग लाएगी हो सकता है कोई ऐसा ही फालतू दो चार मार्स आपसे उपर ले जाएगा लेकिन वो कभी भी आपकी जिन्दगी की रुकावट नहीं बन पाएगा आपके भीतर की जो ताकत है वही ताकत आपको आगे ले जाएगी क्रिपा करके उसको तो फाइदा हो गया चलो मैं भी उस रास्ते पर चल पड़ू ऐसा कभी मत करना कभी मत करना दोस्तों एक्जामे तो आती है जाती है हमें जिन्दगी जीनी है जी भरके जीनी है जित्ते जित्ते जिन्दगी जीनी है और इसलिए यह हमें शोड़कर की तर्ब नहीं जाना चलवा को आप знак यह आiens की आपने देखा हों हार आंपलेश संफ में पर्ट्री जाए होती है वह ब्रीज रहुता है तुम लोग ब्रीज पर जाना पसंद यह करते हैं यह पत्री कुट करके जाते हैं कोई कारण नहीं ऐसे ही बस मज़ा आता है कि तुम्हां लिखा है शॉटकर बिल कट यूशॉट कि इसलिए कोई अगर शॉटकर से कुछ कर लेता होगा आप उसके टेंशन को पालिये मत आप अपने आपको उसे मुक्त रखिए आप अपने पर फोकस कीजिए आपको अच्छा परणाम मिलेगा धन्यवाद धन्यवाद माने नियव प्रधान मंत्री जी आपके वचन सीधे हमारे रिदय में उतर गए हैं आपका धन्यवाद Honorable Prime Minister Sir, from Palakar, the land of pedophils where the gentle breeze carries the aroma of harvested crops and the sound of traditional Kerala music Sujal K. seeks your guidance. Sujal, please ask your question नमस्कार, आधर नियव प्रधान मंत्री महोद है, मेरा नाम तेज़ सुझे है, मैं नौवी कक्षा में केंद्रे विद्याले कंजी कोड एरनाकुलम संभाका चात्र हूँ मेरा प्रशन यह है, हार्ड वर्क और स्मार्ट वर्क में से कौन सा वर्क जरूरी है, क्या अच्छी परिणामों के लिए दोनों जरूरी है, कृपया अपना मार्क दर्शन दीजिए, तन्यवाद स्वीमा Thank you Sujal, Honorable Prime Minister Sir क्या सवाल साहूँ का है, क्या पूछ रहेते Sir, Hard Work के बाद, Hard Work, Hard Work और Smart Work Hard Work और Smart Work Thank you Thank you Acha, अपने बच्पन में एक कथा पढ़ी होगी, सबने जुरूर पढ़ी होगी और इससे आप अंदार लगा सकते हैं, कि Smart Work क्या होता है, हाड़ वर क्या होता है हम बच्पन में थे, तो एक कथा सुना पढ़ाते थे, एक गड़े में पानी था, पानी जड़ा गहरा था और एक कववा पानी पीना चाहता था, लेकिन अंदर वो बहुच नहीं पाता था तो इस कववे ने छोटे-छोटे कंकर उठा करके उस गड़े में डाले, और दिरे-दिरे पानी उपर आया और फिर उसने आराम से पानी पीया, सुना है लिए कथा, अब इसको आप क्या कहेंगे, हाड़ वर कहेंगे, कि Smart वर कहेंगे और देखिए, ये जब कथा लिखी गई रहे, तब स्ट्रॉ नहीं था, वरना एक कववा, बाजार पे जाके स्ट्रॉ लेके आता कुछ लोग होते हैं, जो हाड़ वर्क ही करते रहते हैं, कुछ लोग होते हैं, जिनके जिवेन में हाड़ वर्क का नामों नुशान नहीं होता है कुछ लोग होते हैं, जो हाड़ वर्क करते हैं, और कुछ लोग होते हैं, जो स्मार्ट्ली हाड़ वर्क करते हैं और इसलिए कोवा भी हमें सिखा रहा है कि स्मार्टली हाड़ वर्क कैसे करना और इसलिए हमें हर काम को पहले काम को बारी कैसी समझी है कुछ लोग होगे आपने देखा होगा कि चीजों को समझने के बजाए सीधा ही अपनी बुद्धी अपनाना शुरू कर देते हैं देर सारी महनत करें पढ़ना मिलता ही नहीं है मुझे आध है मैं बहुत पहले ट्राइबल बेल्ट में काम करता था तो मुझे काफी इंटियर में जाना था तो किसी ने हमें कुछ जमाने की जो पुरानी जीप होती थी उसने विवस्था की आप उसको लेके जाईए अब सुबह हम कोई साड़े पाच बें निकले माले थे लेकिन हमारी जीप चली नहीं रही थी हम अब धेर सारी कोशिश से कि धक्के मारे यह क्या दुनिया भर का हार्ड वर्क किया हमारी जीप नहीं चली कि साथ साथ बजगे तो यह मेकनिक को बलाया अब मेकनिक ने मुश्किल से दो मिनिट लगाया होगा और दो मिनिट में उसने शीख कर दिया और फिर वो कहें सब 200 रुपे देने पड़ेंगे यार दो मिनिट का 200 रुपया बुले साथ यह दो मिनिट का 200 रुपया नहीं है यह 50 साल के अनुभव का 200 रुपया है अब हम हाड़वर कर रहे जिब नहीं चल रही थी उसने स्मार्टली थोड़े से बोल्टाइट करने थे हाड़ली उसको दो मिनिट लगा हो गए गड़ी चल गई है कहने का तात्पर यह हैं कि हर चीज बड़ी महनद मजदूरी से करेंगे तो होगा ऐसा आप देखा होगा पहलवान जो होते हैं नहीं जो खेल कुद की दुनिया के लोग होते हैं उसको कौन सा खेल से वो जुड़ा हुआ है उस खेल में उसको किस मसल्स की ज़रुवत होती है जो ट्रेनर होता है उसको मानूम है अब जैसे विकेट की पर होगा तो विकेट की पर को ऐसे ही जुकर के गंतों तक खड़े रहना होता है अब हमें क्लास में कुछ गलत किया और टीचर कान पकड़के नीचे बिठा देते हैं ऐसे हाथ पैर में अंदर डालके तो कितना दर्द होता है होता है एक नहीं होता है एक तो psychological भी होता है, physical भी होता है कि पर ऐसे करके कान पकड़ बैठना होता है, तकलिफ होती है ना, लेकिन यह जो बिकेट की पर होता है ना, उसकी ट्रेनिंग का हिस्सा होता है, उसको गंतों तक ऐसे खड़ा लगते हैं, ताकि दीर दीर उसके वो मसल मजबूत हो जाए, ता तो उसको वो करवाते हैं, और इसलिए हमें भी जिस चीज पे ज़रूरत है, वहीं फोकस करना चाहिए, जो हमारे लिए उप्योगी है, हर चीज प्राप्त करने की कोशिश से महनत बहुर लगेगी, हाथ मेर उचे करते रहो, दोड़ते रहो, ठिकना करो, फलाना करो, जनरल हेल्थ के लिए, फिटनेस के लिए ठीक है, लेकिन अगर मुझे एच्यू करना है, तो उन स्पैसिफिक एरियास को मुझे एड्रेस करना होगा, और ये जिसको समझ होती है, वो परिणाम भी देता है, अगर बॉलर है और उसके ये मसल्स ठीक नहीं है, तो कहां बॉलिंग क कर पाएगा, जो लोग बेट लिप्टिंग करते हैं, उनके अनक परकार के मसल्स को मजबूत कर ना होता है, हाड़ वर तो वो भी करते हैं, लेकिन वो स्माटली हाड़ वर करते हैं, और स्माटली हाड़ वर करते हैं, तब जाकर के प्रणा है, बहुत-बहुत धन्यवाद, Thank you Honorable Prime Minister Sir for your insightful guidance on choosing consistent hard work in our lives Mananiya Pradhan Mantri Ji Guru Dronacharya के नाम से विख्याद Cyber City Haryana के प्रसिद्ध और द्योगिक नगर Guru Gram की छात्रा Jowita Patra सबागार में उपस्तित है और आप से प्रश्न पूछना चाहती है Jowita, क्रिप्या आपना प्रश्न पूछे Namaskar, Honorable Prime Minister Sir My name is Jowita Patra and I am a student of Class 10th of Jawahar Navodavityaale Guru Gram Haryana It's my privilege and great honor to participate in the Pariksha Pe Charja 2023 Honorable Prime Minister Sir My question to you is Being an average student How can I focus on my studies Kindly guide me on this issue Thank you Sir धन्यवाद जोवेता मानिया प्रधान मंत्री जी जोवेता पात्रा एक average student आप से exam कैसे बहतर करे इसके बारे में आप से मार्ग दर्शन चाहते है क्रिप्याउन का मार्ग दर्शन करे मानिया प्रधान मंत्री जी सबसे पहले तो मैं आपको बधाई देता हूँ कि आपको पता है कि आप average है वरना ज़्यादा तर लोग ऐसे होते हैं जो below average होते हैं और अपने आपको बड़ा तिश्मारगा मानते हैं सब बंदर के वापारी मानते हैं तो मैं सबसे पहले आपको और आपके माता-पिता जुकी भी बधाई देता हूँ एक बार आपने इस सत्य को स्विकार कर लिया कि हाँ अभी मेरी एक शेट है श्मता है मेरी अस्तिती है मुझे अभी इसके अनुकुल चीजों को ढूंड़ा होगा मुझे बहुत बड़े तिश्मारगा बनने के ज़रूत नहीं है हम अपने सामर्थ को जिस दिन जानते हैं न तो हम सबसे बड़े सामर्थवान बन जाते हैं कि जो लोग खुद के सामर्थ को नहीं जानते हैं उनको सामर्थवान बनने में बहुत सारी रुकावट आती हैं इसलिए इस थित्य को जानना यह अपने आप में इश्वर ने आपको शक्ति दी हैं आपके टीचर्स ने शक्ति दी हैं आपके परिवार ने शक्ति दी हैं और मैं तो चाहूँगा हर माबाप से आप बच्चों का सही मुल्यांकन कीजिए उनको उनके अंदर हीन भावना पैदा होने मत दीजिए लेकिन सही मुल्यांकन कीजिए कभी कभी आप लोग उसको कोई बहुत बड़ी महंगी चीज लानी है तो आप आराम से उसको करें लेने भी अपने घर की अतनी ताकत नहीं है चीज हम नहीं ला पाएंगे ऐसा करो दो साल इंतजार करो उसमें कुछ बुरा नहीं है अगर आप घर की स्थिति के सबन में बच् एक्स्टा ओडिनरी बहुत कम लोग होते थी लेकिन सामान्य लोग आसामान्य काम करते हैं और जब सामान्य विक्ति आसामान्य काम करते हैं तब वो कहीं उन्चाई पर चले जाते हैं एserें नकल जाते और इसलिए हमें कभी भी यह सोच रहा है दुनिया में आप देखिए जावादर जो लोग सफल हुए है वो क्या है दिए वो किसी जमाने में एवरेज लोग थे लिए असामन ने काम करके आये हैं भोट बड़ा प्रणाम लेके आये हैं अब आपने देखा होगा इन दिनों दुनिया में पूरे विश्व की आर्थिक सितियों की चर्चा हो रही है कौन देश कितना आगे गया किस की आर्थिक सिति कैसी है और कॉरोना के बाद तो या बड़ा मान्दबंद बंगाया है और ऐसा तो नहीं है कि दुनिया के पास अर्थव्यत्ताओं की कमी है बड़े बड़े Knowbel Prाइप विनर है कि जो गाईड कर सकते हैं कि- अईसा करने से और से अने कमेन का प्रवाब बातने वाले तो हर गली मोलो में आजकर available है और कुछ विद्वान भी available है जिन्हों ने बहुत कुछ किया है लेकिन हम ने देखा है कि भारत आज दुनिया में आर्थिक जो तुलनात्मक हो रहा है भारत को एक आशा की किरन के रुप में देखा जा रहा है आपने दो तिन साल पहले देखा होगा हमारी सरकार के विशे में यही लिखा जाता था कि इनके पास कोई economist नहीं है सब average लोग है प्राहिमिस्टर को भी economist का कोई ज्ञान नहीं है ऐसा ही लिखा जाता था अब पढ़ते हैंगे नहीं पढ़ते हैं लेकिन आज दुनिया में वही देश जिसको एवरेज कहा जाता था वो देश आज दुनिया में चबक रहा है दोस्तों और इसलिए हम इस प्रेशर में न रहें दोस्तों कि आप एक्स्ट्राउडिनरी नहीं है और दूसरी बात आप एवरेज भी होंगे आपके भीतर कुछने कुछने एक्स्ट्राउडिनरी होगा ही होगा और जो एक्स्ट्राउडिनरी है उनके भीतर भी कुछने कुछ एवरेज होगा हरे के पाज इश्वर ने एक अभूद पुर्वक्षमता दी होती है बस आपको उसको पहचानना है उसको खात पानी डालना है आप बहुत तेजी साके निगर जाएंगे ये मेरा विश्वास है धन्यवाद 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 Thank you Honorable Prime Minister Sir for your wonderful encouragement to make many students and Indians feel valued and cherished Honorable Prime Minister Sir Mannat Bajwa hails from the capital city of Chandigarh famed for its remarkable blend of urban planning with modern architecture and the scenic rock garden of the legendary Negchand She seeks your guidance on a fundamental issue that affects many students like her Mannat, please ask your question Mananir Pradhan Mantri Ji Namaskar मेरा नाम मनत Bajwa है मैं St. Joseph Senior Secondary School की छात्रा हूँ मेरा आपसे प्रशन यह है कि जब मैं अपने आपको आप जैसे प्रतिस्थित ठान पर रखकर कलपना करती हूँ जहां बारत जैसे देश को चलाना जहां इतनी बड़ी जनसंख्या है और जहां अपनी राय रखने वालों की भहतायत है आपके बारे में नकरात्मक राय रखने वाले लोग भी है क्या वेह आपको प्रभावित करते हैं यदि हां करते हैं तो आप आत्म संध्या की भावना से कैसे उभरते हैं मैं इसमें आपसे मार्ग दर्शन चाहती हूँ. धन्यवाज श्रीमान. Thank you, Mannat. Honorable Prime Minister, Sir. Aastami Senh resides in South Sikkim, an area famous for its tea gardens, breathtaking beauty and tranquil, undisturbed, snow-clad Himalayas. She also requests your directions on identical matter that needs to be addressed. Aastami, please ask your question. माननिय प्रधार मंत्री जी, नमस्कार, मेरा नाम Aastami Senhain. मैं कक्षा एगार्वी की छात्रा, DAB Public School, प्रंगित नगर, दक्षिन सिक्किन से हूँ. मेरा प्रश्न आपसे ये है कि, जब विपक्ष और मीडिया आपकी आलुचना करते हैं, तो आप कैसे हिनका सामना करते हैं, जबकि मैं अपने अभिभाबों को की शिकायतों एवं निराशा जनक बातों का सामना नहीं कर पाते हूँ. क्रिपिया मेरा मार्ग दर्शन कीजिए, धन्यवाद स्रीम। ये प्रदान मंत्री महो रहे, मेरा नाम सोलंकी कुम कुम है, मैं कक्षा बार्वी, श्री हडालाबाल हाई स्कूल, जिल्ला एहम्दाबाद, गुजरत की शात्रा हूँ. मेरा प्रेश्ण है है कि आप इतने बड़े प्रजाद आंत्री बिश के प्रदान मंत्री है, जिने कितनी सारी चुनोंतियों गा सामना करना पड़ता है, आप इन चुनोंतियों से कैसे रटते है, प्रवपया करके मुझे मार्दशन दीजिये, तन्यावाद. Thank you, Kumkum. Honorable Prime Minister Sir, Aakash Darira lives in the Silicon Valley of India, Bengaluru, known for being a perfect gateway to a plethora of activities, both traditional and modern. Through his question, he seeks your advice on a somewhat similar matter that has been concerning him for a while. Aakash, please ask you a question. नमस्ते मोदी जी, मैं Aakash Darira, बारवी कक्षा, Whitefield Global School, Bangalore से. मेरा आपसे यह प्रश्न है, कि मेरी नानी जी, Kavita A. Makhija, मुझे हमेशा सला देती है आपसे सीखने के लिए, कि आप कैसे विपक्ष के लगाई हुए हर आरोप, हर आलोचना को टॉनिक और अवसर के रूप में देखते हैं. आप ऐसे कैसे करते हैं, मोदी जी, कृप्या हम युवाओं को भी प्रेर ना दे, ताकि हम जीवन के हर परिक्षा में सफल हो. धन्यवाद। एक्जाम देते हैं और घर आकर के जब परिवार के साथ या दोस्तों के साथ बैड़ते हैं, कभी टीचर से निकट नाता है जुन से बैड़ते हैं और कोई सवाल का जवाब ठीक नहीं आया, तो आपका पहला रिएक्षन होता है, यह आउट ओफ सिलिबस था. यह होता है रहे, तो यह भी आउट ओफ सिलिबस हैं, लेकिन मैं अंदाज कर सकता हूँ कि आप क्या कहना चाहते हैं, अगर आपने मुझे न जोड़ा होता, तो शायद आप अपनी बात को और धंग से कहना चाहते होंगे, लेकिन शायद आपको मालूम है, कि आपके परिवार वाले भी सुन रहे हैं, तो ऐसा खुल करके बोलने में खत्रा है, इसने बढ़ी चतुरा ही थे, आपने बुझे अधर लपेट लिया हैं, देखिए जहां तक मेरा सवाल है, मेरा एक कन्विक्शन है, और मेरे लिए यह आर्टिकल अप फेथ है, मैं सिध्धांत तह मानता हूँ, कि सम्रिद्ध लोकतंतर के लिए आलोचना एक शुद्धी यग्न है, आलोचना यह सम्रिद्ध लोकतंतर की पुर्वशर्थ है, और इसलिए आपने देखा होजगा अज टेक्नलोजी में ओपन सोर्स टेक्नलोजी होती है, बालू है न, ओपन सोर्स होता है, उसमें सब लोग अपने पनी चीज़े डालते हैं, और ओपन सोर्स टेक्नलोजी के माध्यम से, यह अलाव किया जाता है, कि देखे भी हमने यह किया है, हम यहां जाकर कैटके हैं, हो सकता है कुछ कमिया होगी, तो लोग उसके अंदर अपने अपने टेक्नलोजी को इंसर्ट करते हैं, और काफी लोगों के प्रयास्ते तो एक्तम से समरुद्विक स्वाप़र बन जाता है, यह ओपन सोर्स आजकल बहुत ही ताकतवर एक इंस्ट्रुमेंट माना जाता है, उसी प्रकार से कुछ कंपनियां अपनी प्रोड़क को मार्केट में रखती हैं, और चलेंज करती है कि उसमें जो कमिया है वो दिखाएगा उसको हम इनाम देंगे, बाउंट सिस्टिम की व्यवस्ता खड़ी हुई है, इसका मतलब यह हुआ कि हर कोई चाहता है कि कमियां जो हो उससे मुक्ती का राष्टा को इंगीत करेता हो तो होगा ना, लेकिन कभी कभी क्या होता है, आलोचना करने वाला कौन है, उस पर सारा मामला सैट हो जाता है, जैसे माल दीजिए, आप यहाँ स्कूल के अंदर फैंसी ड्रेस कॉम्पूटिशन है, और आपने बड़े चाव से बढ़िया फैंसी ड्रेस पहन करके गए, और आपका प्रिया दोस्त है, एगडम प्रिया दोस्त, जिसकी मात आपको हमेशा अच्छी लगती है, वो कहेगा यार, तुम्हें ऐसा क्या पहना, यह अच्छा नहीं लग रहा है, तो आपका एक रियक्शन होगा, और एक स्टूड़न्ट है, जो आपको थोड़ा कम पसंद है, नेगेटिव वाइबरसन्स हमेशा आते हैं, उसको देखते ही, आपको उसके बाते बिल्कुल पसंद नहीं ने-वो गएगा, देखो यह क्या पहन के आया है, जैसे पहनते हैं क्या, तो आपका एक है जो अपना है वो कहता है, तो आप उसको पॉजिटिव लेते हैं उससालों सरा компании, लेकिन जो आपको पसंद नहीं है वो वो ही कह रहा है, लेकिन आपको गुस्तात है, तु कॉन होता है कि मेरी मर्जी ऐसा ही होता है ना उसी प्रकार से आप आलोचना करने वाले कि आदतन करते रहते हैं तो उनको एक बक्से में डाल दीजिए कि दिमाग खपाई यह मत ज्यादा कि उनका इरादा कुछ और है अब घर में आलोचना होती है क्या मैं समझता हूं कुछ गल्ती हो रही है घर में आलोचना नहीं होती है यह दुरभागे का विशा है कि आलोचना करने के लिए मापप को भी बहुत अध्यक करना पड़ता है आपको अबजर करना पड़ता है आपके टीचर को मिलना पड़ता है आपके दोस्तों की आदते जाननी पड़ती है अपकी दिन्चरिया को संभ ना करना पड़ता है आपको फॉलो करना पड़ता है आपका मोबैल फोन और स्कृन पे कितना टाइम जा रहा है सक्रीन कितना टाइम जा रहा है सारथ बहुत किसे कि कुछ आ मोलते हुए माबाप अबज़र करते हैं फिर कभी आप किस अच्छे मुड़ी में होते हो देखते हैं और जब अच्छे मुड़ी में होते हैं अकेले होते हैं तब प्यार से वो कहते करे यार देख बैटे तुझ पर इतनी ख्रमता है इतना सामर्ता है देख तेरी सक्ति यहां प्रजिस्टर होता है वह आलोचना काम आज़ें कि आजकल माबापको टाइम नहीं है वह आलोचना नहीं करते हैं और जो गुष्णा आपको आता है न वह टोका-टोकी काता है कुछ भी करो खाने पर बैठे हैं कुछ भी कहेंगे यह खाया तो भी कहेंगे नहीं खाया तो भी कहेंगे यहीं होता है न देखिए अब आपके माता पिताजी आपको पकड़े के घर जाके क्याएज तोका-टोकी जो है वो आलोचना नहीं है अब माबाप से मैं आगरह करूंगा कि किर्पा करके आप अपने बच्चों की भलाई के लिए यह तोका-टोकी के चक्कर से बाहर निकलिए उससे आप बच्चों की जिन्दगी को मोल नहीं कर सकते हैं उपर से इतना मन से कुछ उदिन अच्छे मुड में है कुछ अच्छा करने के मुड में है और आपने सुबह कुछ कह दिया देख दूट ठंडा हो गया तो दूद पीता नहीं है शुरू कर दिया तो तो ऐसा ही ह पना जेख कैसा करता है तुरंट सुबह अपनी मा कहती है से दूट पे लेता है फिर उसका दिमाग फटलता है वह दिन भर का उसका काम है बरबाद हो जाता है और इसलिए अब आप देखिए हम लोग प्रलामेंट में कभी आप लोग पारलामेंट का डिवेट देखते जो सामने विपक्ष के लोग होते हैं वो आपकी साइकोलोजी जानते हैं तो कुछ में ऐसे ही कोई टिपनी कर देते बैटे-बैटे और उसको मालूम है कि टिपनी ऐसी है कि वो रियक करेगा ही करेगा तो हमारा MP होता है उसको लगता है अब इंपोर्टन यसकी टिपनी है क्या है वो छूड जाती है और वो उसी की टिपनी को जवाब देता रहता है और अपना पूरी परमाधी कर देता है कि और अगर कर टिपनी है है हासी मजाग में बॉल खेल दी खेल दिया छुटी कर दी दूसरी अपने विशय पर चला जाता है तो उसको फोकस एक्टिविटी का परिणाम मिलता है और इसलिए हमें अपना फोकस सोड़ना नहीं चाहिए दूसरी बात है देखे आलोचना करने के लिए बहुत महनत करनी पड़ती है बहुत अध्याइन करना पड़ता है उसका एनालीजिस करना पड़ता है कंपरिजन करनी पड़ती है बुद्काल देखना पड़ता है वर्तमान देखना पड़ता है भविष्ट देखना पड़ता है बड़ी महनत कर नहीं पड़ती है तब जाके आलोचना संभव होती है और इसलिए आजकल शॉटकर्ट का जमाना है जादा तर लोग आरोप करते हैं कि आलोचना नहीं करते है आरोप और आलोचना के बीच में बहुत बड़ी खाई है हम आरोपों को आलोचना न समझे आरोप और आरोचना तो एक प्रकार से वो नूट्रियंट है जो हमें समर्द करता है आरोप वो चीजे हैं जिसको हमने आरोप लगाने वालों को गंवीर्ता से लेने की जरूरत नहीं है आरोचना को करभी लाइप नहीं लेना चाहिए आलोचना को हमेशा हम मुल्यवान समझना चाहिए वो हमारी जिंदगी को बनाने के लिए बहुत काम आती है और अगर हम इमानदार हैं हमने प्रामानिक सत्य निश्टा से काम किया है, समाज के लिए काम किया है, निश्चित मक्सद के लिए काम किया है, तो हारोपों की बिलकुल परवा मत किजिए दोस्तों, मैं समझता हूँ आपकी एक बहुत बड़ी ताकत बन जाएगी, बहुत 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 नया मार्क दिखाया, आपका धन्यवाद अज़कर बच्चों में कालपनिक खेल और इस्टर्ग्राम की लस्थ एक सामानियसी बात हो गई है ऐसे समय में इहां अपनीपड़ाई पर कैसे ध्यान के इंद्रित करें मानियसर मेरा आपसे यह प्रेशन है कि हम बिना ध्यान भटकाए अपनी पड़ाई पर कैसे ध्यान के मैं इस सम्मन में आपसे वाद दर्शन चाठा हूँ, धन्यवाद दिपेश, माननिय प्रधान मंतरी जी, अधिताब गुपता का प्रश्न इंडिया टीवी द्वारा चुना गया है, अधिताब हमसे आभासी माध्यम से जुड़े रहे हैं, अधिताब अपना प्रश्न पूछ मेरा नाम आदेताब गुपता है, मैं टेंथ क्लास में बढ़ता हूँ, जैसे कि टिकनोलोजी बढ़ती जा रही है, वैसे भी हमारी डिस्ट्राक्शन जो है, वह और जादा बढ़ती जा रही है, हमारा फोकस पढ़ाई पे कम होता है और सोशल मीडिया पे जाद होता है, त अन्यवाद अधी भूण। हूद अन्यवद अधिताब, हूनरेब प्रम मिनिस्टर स्वारी य। अने चेंट सुजे कमाक्षी राइ, गुजिट इस उन्यवाद अंट्स्ट्रेव राइ तून्य थूद्ट जढ पनाले क्माक्षी गुच्ट्स पूस्ट्स्ती गुरीज ग can be adopted by a student to not easily get distracted during their exam times. Thank you. अनलाइन पढ़ाई करते वक्त बहुत सारे distractions होते हैं, जैसे कि ओनलाइन गेमिंग वगेरा वगेरा, हम इससे कैसे बचे हैं? ये श्टूड़न है क्या? जो गेज़ेट में घोते रहते हो गे. धन्यवाद मननन, माननिय प्रधान मंत्री जी, दिपेश, अधिताब, कमाक्षी, एवं मननन, परिक्षा में आने व्याले व्यवधान पर और इससे कैसे बाहर निकले, इस विशय पर आपसे मार्क दर्शन चाहते हैं, क्रिप्या मार्क दर्शन करें, माननिय प्रधान मंत्री सबसे पहले तो निर्णे ये करना है कि आप स्मार्ट है कि गैजेट स्मार्ट है कभी-कभी तो लगता है कि कि आप अपने से भी ज़्यादा कि गैजेट को ज़्यादा स्मार्ट मान लेते हैं कि और गलती वहीं से शुरू हो जाती है कि आप विश्वास करिए कि परमात्मा ने आपको बहुत शक्ति दी है कि आप स्मार्ट है कि गैजेट कि आपसे स्मार्ट नहीं हो सकता है कि आपकी जितनी स्मार्टनेस ज्यादा होगी उतना गैजेट का सही उपयोग कि आपकर पाएंगे वह एक इंस्टूमेंट है जो आपकी गती में नई तेजी लाता है यह अगर हमारी सोच बनी रही तो मैं समझता हूं कि शायद शायद आप उससे छुटकारा पाएंगे दूसरा कि देश के लिए बहुत बड़ी चिंता का विश्य है जी कि मुझे कोई बता रहा था कि भारत में कि एवरीज छे गंटे लोग स्क्रीन पे लगाते हैं छे गंटे अब जो इसका बिजनेस करते हैं उनके लिए तो की बात है कि जब मोबाइल फोन पर टॉक टाइम होता था तो टॉक टाइम में कहते हैं कि उस समय एवरेज 20 मिनिट जाती थी लेकिन जब से स्क्रीन और उसमें से रिल क्या होता है एक बार शुरू करने के बार निकलते हैं कि उसमें से बाहर क्या होता है नहीं बोलेंगे अच्छा आप लोग कोई रील देखते नहीं है नहीं देखते हैं ना तो फिर शर्माते क्यों हो बताओ ना निकलते हैं के बार अंदर से देखिए हमारी क्रियेटिव उमर और हमारी क्रियेटिविटी का सामर्थ अगर एवरेज हिंदुस्तान में छे गंटे स्क्रीन पर जाएं तो यह बहुत चिंता का विश्य है एक प्रकार से गैजेट हमें गुलाम बना देता है हम उसके गुलाम बनकर के जी नहीं सकते हैं पर मात्मा ने हमें एक स्वतंत्र अस्तित्व दिया है स्वतंत्र व्यक्तित्व दिया है और इसलिए हमें सचेत रहना चाहिए कि कहीं मैं इसका गुलाम तो नहीं हूँ आपने देखा होगा आप कभी भी देखे होगे मेरे हाथ में कभी कोई मुबाइल फोन शायदा प्रेयरली कभी देखा होगा रेयरली मैंने क्यों अपने आपको समाल के रखा हुआ है जबकि मैं एक्टिव बहुत हूँ उसके लिए समय मैंने ताइक किया हुआ है उस समय के बहार मैं ज्यादा नहीं करता हूँ और इसलिए लोग तो मैंने देखा है अच्छी मीटिंग चल रही है बहुत अच्छी और थोड़ा सा वाइब्रेशन आया तो ऐसे नहीं काल के देखता है कि मैं समझता हूँ कि हमने खुदिने कोशिश करनी चाहिए कि हम इन गैजेट्स के गुलाम नहीं बनेंगे कि मैंग स्वतंत्र वेटीक रहो हूँ कि मेरा स्वतंत्र अस्टीक रहे और उसमेंसे जो मेरे काम की चीज़ है कि उस तक ही मैं सिमित रहूँगा मैं टेक्लॉलोजी का उपको करूंगा नहीं लेकिन मैं उसकी उप्योगीता और आवश्यक्ता अपने मुताबिक करूँगा अब मा लीजिये आपने ओनलाइन धोसा बनाने की बढ़िया रेसिपी पढ़ ली घंटा लगा दिया कौन-कौन से इंग्रेडियन्स होते हैं वो भी कर लिया पेड भर जाएगा क्या भर जाएगा क्या नहीं भरेगा न उसके लिए तो दोसा बना के खाना पड़ेगा न और इसलिए गेजेट जो परुस्ता है वो आपको पुनता नहीं देता है आपके भीतर का सामर्त आप आपने देखा होगा पहले के जमाने में बच्चे बड़े आराउम से पहड़ा कर देते थे पहड़ा बोलते हैं और बड़े आराम से बोलते थे और मैंने देखा है जो भारत के बच्चे विदेश जाते थे ना तो विदेश के लोगों को बड़ा अस्रे होता था कि ये कैसे इतना पहाड़ा बोल देता है अब उसको कुछ लगता नहीं था अब आप देखें धीरी धीरी क्या हो गया है हमें पहाड़ा बोलने वारा बच्चा धूमना पड़ता है क्यों उसको बाढ़ गया है हो गया याने हम अपनी क्षमता खो रहे हैं हमें अपनी क्षमता खोए बिना क्षमता को आगे बढ़ाना यह हमें कॉंसियसली प्रयास करना पड़ेगा अधर्वाइज धीरे धीरे करके वो वीधा खतम हो जाएगी है हमारी कोशिश होनी चाहिए कि हम अपने आपको लगाता टेस्ट करते रहें मुझे आता है कि नहीं आता है वरना तो आजकल तो आपको कुछ करने के जरूत नहीं है उस प्रेटफर्म पर जागर के चैट पर चले जाएगी तो आपको दुनिया भर की चीजें बतागर कर दे देता है तो गूगल से भी एक स्टैप आगे चला गया है अगर आप उसमें फस गए तो आपकी क्रियेटिविटी खतम हो जाएग और इसलिए मेरा तो आगर रहेगा कि आप दूसरा हमारी हाँ आरोग्य का जो सास्त्र है पुरातन भारत में आरोग्य का उसमें उप्पास की परंपरा होती है कि कुछ जरा ऐसा लगता है तो ऐसा करो आप फास्टिंग करो कुछ हमारे देश में है कुछ religious rituals में भी होता है फास्टिंग करो अब वक्त बदल चुका है तो मैं आपको कहूंगा क्या आप हपते में कुछ दीन या दिन में कुछ घंटे यह टेक्नोलोजी का फास्टिंग कर सकते हैं क्या कि उतने घंटे उस्ती दर जाएंगे ही नहीं आपने देखा होगा कई परिवार होते हैं गर में बड़ा दसवी बारवी दसवी बारवी बड़ा टेंशन शुरू में वह जाता है और फिर टीवी पर लगा देते हैं अगर हम इतने जागरू होगे टीवी पर तो परदा लगा देते हैं लेकिन क्या हम स्वभाव से तै कर सकते हैं कि सबता हमें एक दिन मेरा डिजिटल फास्टिंग होगा नो डिजिटल डिवाइस मैं किसी को हाथ नहीं लगाऊंगा उसमें से जो फाइदा होता है उसको अब्जर्व कीजिए धीरे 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 आपको उसका समय बढ़ाने का मन करेगा उसी प्रकार से हमने देखा है कि परिवार हमारे तो छोटे होते जा रहे हैं अब परिवार भी इस डिजिटल दुनिया में फस रहे हैं एक ही घर में मां बेटा बहन भाई पापा सब रह रहे हैं और एक ही कमरे में वह उसको वाट्सप कर रहा है मैं आपकी इक बात बताना हुआ है मा भी पापा को वाट्सप करेगी देखा होगा अपने घर में सब बैठे हैं साप में हर अपने मोबैल में खोया हुआ है उदर देख रहा है इधर देख रहा है यहीं हो गया है ना मुझे बताइए परिवार कैसे चले का जी पहले तो ब एक्टिविटी मिल गई तो पहला काम यही जैसे दुनिया भर का काम उन्हीं के पास है उनके बिना दुनिया रूख जाने वाली है यह जो बिमारिया है इस बिमारियों को हमें पहचानना होगा हम अगर इन बिमारियों को पहचानेंगे तो हम बिमारियों से मुक्त हो सकते ह परिवार में जाके आज तहाए किजिए। एक एर्या जो है little technology zone मतलब वहां technology तो एंट्री नहीं मिलेगी वहां आना है गर के उस कौने में तो मोबैल वहां रखते आओ और वहां आराम से बैठेंगे बाते करेंगे नो टेक्नलोजी जोन परके अंदर भी एक कौना बना दीजिए जैसे देवगार होता ने भगवान का मंदिरी का लग होता है कौने में वैसा ही बना दीजिए इस कौने माने चलोगा मोबैल बार क्या हो यहां ऐसे बैठो आप देखिए तीरे तीरे आपको जीवन जीने का आन अगर शुरू होगा तो आप उसकी गुलामी में से बाहर आओगे बाद बाद देनवाद Thank you Honorable Prime Minister Sir for sharing such light-hearted mantra of digital fasting to tackle challenging situations in such an easy manner Ma Niniya Pradhan Mantri Ji Himalaya Parvata Malamastit Prakritik Sondaryya Sabharpur Union Territory Jammu से Nida हमसे आभासी माधियम से जोड रही है एवं आपसे प्रश्न पूछना चाहती है Nida अपना प्रश्न पूछे Honorable Prime Minister Sir, Namaskar I am Nida of Class 10 from Government Model High School School Sujwa Jammu, Sir my question is When we work hard but do not get the desired result Then how can we put that stress in a positive direction Respected Sir, have you ever been through such a situation? Thank you Dhanya Vat Nida Ma Niniya Pradhan Mantri Ji Bhagwan Krishna के उपदेश की भूमी खेल जगत में ख्याती प्राप नीरा चोपडा जैसे विख्यात खिलाडियों के प्रदेश हरियाना के पलवल से प्रशान्थ आपसे प्रश्न पूछना चाहते हैं प्रशान्थ कृपिया अपना प्रश्न पूछे Ma Niniya Pradhan Mantri Ji नमस्कार मेरा नाम प्रशान्थ है मैं शहीद नायक राजेंदर सिंग राजकिये मौरल संस्किर्ती वरिष्ट माद्यमिक विध्याले हतीन जिला पलवल हरियाना के कक्षा बारवी विज्यान संकाय का चातर हूँ मेरा आपसे है प्रश्न है कि तनाव परिक्षा के परिणामों को किस तरह प्रभावित करता है मैं इसमें आपसे मार्गदर्शन चाहता हूँ धन्यवाद शुरीमान धन्यवाद प्रशान्थ Ma Niniya Pradhan Mantri Ji निदा और प्रशान्थ की तरह देश भर के कड़ोरों जात्र आपसे परिक्षा परिणाम पर तनाव का प्रभाव इस विशे पर मार्गदर्शन चाहते हैं Ma Niniya Pradhan Mantri Ji देखे परिक्षा के जो परिणाम आते है उसके बाद जो तनाव है उसका मूल कारण एक तो हमने परिक्षा देकर के जब घर आए तो घर के लोगों के ऐसे पांट पढ़ाए कि मेरा तो शांदार पेपर गया है मेरा तो बिलकुल 90 पक्का है और बहुत अच्छा करके आया हूँ तो घर के लोगों का एक मन बन जाता है और हमको भी लगता है कि गाली खानी है तो महीने भर के बाद खाएंगे अभी तो बता दो उनको और उसका परिणाम भी आता है कि वेकेशन का जो टाइम होता है परिवार ने मान लिया होता है तो तुम सच बोल रहे हो और तुमने तुम अच्छा रिजल्ट लायर लाने ही वाले हो ऐसा माल देते हैं वो अपने दोस्तों को बताना शुरू करते थे नहीं इस बार तो बहुत अच्छा किया उस ते और बहुत मेहनत करता था अरे कभी खेलने नहीं चाता था कभी रिष्टेदार के हैं शादी है वो अपने जोडते रहते हैं जैसा मेरा बड़ा बड़ा और एक्जाम का रिजल्ट आने तक तो उन्होंने ऐसा महुल बना दिया होता है कि बास यह तो फर्स सेकंड के पीछे रहे गा ही नहीं और जब रिजल्ट आता है चालिस पैटालिस मार फिर तुफान खड़ा हो जाता है और इसलिए पहली बात है कि हम सच्चाईक से मुकाबला करने की आदत छोड़नी नहीं चाहिए हम कितने दिन तक जूट के सहारे जी सकते हैं स्विकार करना चाहिए हां मैं आज गया लेकिन मैं एक्जाम ठीक से नहीं गई मेरी मैंने कोशिश की थी अच्छा नहीं हुआ अगर पहले से ही आप कह देंगे और माली जे पांच मार्क ज्यादा आ गए तो आपने देखा होगा गहर में तनाव नहीं होगा वो कहेंगे तू तो कहता तो बहुत खराब गया तुम तो अच्छे मारक लेके आये हो स्टांडर्ड वो जो मांदर्ण है ने वो सेट हो जाता है उसे अच्छा दिपता है इसलिए आपको दूसरा है तनाव का कारण आपके दिमाग में आपके दोस्त भरे रहते हैं वो आसा करता है तो मैं आजा करोगा क्लाश में को एक बहुत होनार बच्चा होता है हम भी होनार होते हैं 1920 का फरक होता है दिन रात हम उस कॉंप्टिश्न के भाव में जीते हैं तनाव का यह भी कारण होता है हम अपने लिए जीए अपने में जीए अपनों से सीखते हुए जीए कि सिखना सबसे चाहिए लेकिन अपने भीतर के सामर्त पर बल देना चाहिए अगर यह हम करते हैं तो तनाव से मुक्ति की संभावना बढ़ जाती है दूसरा जीवन के तरफ हमारी सोच क्या है जिस दिन हम मानते हैं कि यह अग्जाम गई मतलब जिन्दिगी गई फिर तो तनाव शुरू होना ही होना है जीवन किसी एक स्टेशन पर रुखता नहीं है जीए अगर एक स्टेशन छूट गया तो दूसरी ट्रेन आएगी दूसरे बड़े स्टेशन पर ले जाएगी अब चिंता मत कीजिए एक्जाम वो एंड अफ द लाइफ नहीं होता है जी ठीक है हमारे अपनी कसोटी होनी चाहिए हम अपने आपको कसते रहें अपने आपको सचते रहें यह हमारी कोशिश होनी चाहिए लिगे हमें इस तनाव से मुक्ति का मन में संकल पकर लेना चाहिए जो भी आएगा मैं जिन्दगी को जीने का तरीका जानता हूँ मैं इससे भी निपट लूँगा और यह अगर आप निकट कर लेते हैं तो फिर आराम से हो जाता है और इसलिए मैं समझता हूँ कि इस प्रकार के परिणाम के तनाव को कभी कभी उतना मन में लेनी के आवशक्ता नहीं है जी धन्यवाद माननीय प्रधान मंत्री जी आपका अनुभाव सुनकर हमें नई जीट ना आई है आपका धन्यवाद अनुर्ब प्राम मिनिस्टर सार आर अक्षरा सिरी लिए इन रंगारेटी इस्ट्रिक इन तेलंगाना अक्षरा प्रधान मंत्री जी सादर नमस्कार मेरा नाम है आर अक्षरा सिरी मैं जवाहर नौर्दे विद्याले रंगारेटी हैद्रबाद की नवी कक्षा की छात्रा हूँ मान्यवर मेरा प्रशन है हमें अधित परशाएं सीखने के लिए क्या करना चाहिए मैं इसमें आपकी मार्गजर्शन चाहती हूँ धन्यवाज श्रीमान थांक्यू अक्षरा अनौरिबल प्राइम मिनिस्टर सर इसी से मिलता जुलता प्रश्ट रितिका गोड के भारत की रिदे नगरी भोपाल से आई है वे हमारे साथ सबागार में है रितिका क्रिपय अपना प्रश्न पूछें अधर्णी प्रधान मंत्री जी नमश्कार मेरा नाम रितिका गोड के है मैं भोपाल मद्परदीश कक्षा बारवी की छात्र शाष्ट की सुभाष उतक्रष्ट मादमिक विद्याले स्कूल फोर एक्सिलेंस की छात्रा हूँ सर मेरा कोशन आपसे यह है कि हम अधिक से अधिक भाषाएं कैसे सीख सकते हैं और ये क्यों जरूरी है धन्यवाद धन्यवाद रितिका मानने प्रिधान मंत्री जी क्रिप्या अक्षरा और रितिका को बहु भाषी कौशल प्राप्त करने के लिए मार्ग दर्शन करें जो की समय की आवशक्ता है मानने प्रिधान मंत्री जी बहुत ही अच्छा सवाल पूशा आपने, वैसे मैं शुरू में कह रहा था कि बाकी चीजे छोड़ करके थोड़ा फोकस होते जाएए, फोकस होते जाएए, लिकिन एक ऐसा सवाल है, कि जिसमें मैं कहता हूँ कि आप जड़ा एक्ष्टर वड़ होए जाएए, थोड़ा एक लिए कह रहा हूँ, भारत विविद्यताओं से भरा हुआ देश है, हम गर्व के साथ कह सकते हैं, कि हमारे इस पास सेंक्ड़ों भाशाए हैं, हजारों बोलियां हैं, यह हमारा रिचनेस है, हमारी सम्रिद्धी है, हमें अपनी इस सम्रिद्धी पर गर्व होना चाहिए, कभी-कभी आपने देखा होगा, कोई विदेशी व्यक्ति हमें मिल जाए, और उसको पता चलेगा आप इंडिया के हैं, आपने देखा होगा, कि थोड़ा सा भी वो भारत से परिचित होगा, तो आपको नमस्ते करेग नमस्ते बोलेगा, प्रोनाउंसेशन में थोड़ा इदर उदर हो सकता है, लेकिन बोलेगा, जैसा ही वो बोलेगा, आपके कान सच्चत हो जाते हैं, उसको पहले एक ड्राउंड में अपनापन वैसूस होने लगता है, अच्छा, एक विदेशी व्यक्ति नमस्ते बोलता है मतलब की कॉम्मिनिकेशन की कितनी बड़ी ताकत है, इसका ये उदर है, इतने बड़े देश में आप रहते हैं, आपने कभी सोचा है कि शौक के नाते, जैसे हम कभी सोचते हैं मैं तबला सिखू, कभी मैं सोचता हूँ, मैं फ्लूट सिखू, मैं सितार सिखू, पियानो सि इसा मन में करता है कि नहीं करता है, वो भी एक हमारी अतिरिक विधा डेवलप होती है कि नहीं होती है, अगर ये होता है, तो मन लगा करके अपने अडोस परोस के राज्यकी एकाथ दो भाषा सिखने में कह जाता है, कोशिश करनी चाहिए, और सिर्भ हम भाषा सिखते हैं म हम वहां के अनुभवों का नीचोर जो होता है एक-एक भाषा की जब अभिवक्ति होना शुरू होती है तो उसके पीछे हजारों साल की एक अभीरत अखन अभिचल एक धारा होती है अनुभव की धारा होती है उतार चड़ाव की धारा होती है संकटों का सामना करते हुए निकली हुई धारा होती है और तब जह करके एक भाषा अभिवक्ति का रूप लेती है हम एक भाषा को जब जानते हैं तब आपको उस हजारों साल पुरानी दुनिया में प्रवेश करन होता है और इसलिए बिना बोज बनाए हमें भाशा सिक्षिए मैं कभी के भी हमेंसे मुझे दुख होता है है बहुत दुख होता है हमारे देश में कहीं पर कोई एक अच्छा स्मारक हो पत्थर का बना हुआ और कोई हमें कहे कि दोजार साल पुरा ना है तो हमें गर्व होता है कि नहीं होता है कितना बढ़िया चीज़ दोजार साल पहले थी होता है कि नहीं होता है किसी को भी घर्म होगा फिर ये विचार नहीं आता है कि किस कौने में है अरे भई दोहजार साल पहले का ये व्यवस्ता है कितना बढ़िया बनाया है हमारे पुरवजों को कितना ज्ञान होगा अब मुझे बताईए दुनिया की सबसे पुरातन भाषा दुनिया की सबसे पुरातन भाषा जिस देश के पास हो उस देश को गर्व होना चाहिए सीना तान करके दुनिया को कहना चेक नहीं कहना चेक विश्व की सबसे पुरातन भाषा हमारे पास है कहना चेक नहीं कहना चेक है आपको मालू है हमारी तमिल भाषा ये दुनिया की सबसे पुरानी भाषा है पूरी दुनिया की इतनी बड़ी अमानत इस देश के पास है इतना बड़ा गवरव देश के पास है लिए हम सिना तान करके दुनिया में कहते नहीं है मैं पिछली बार जब यूनियों में मेरा भाशन था तो मैंने जान बुचकर कुछ तमिल बाते बताई कि मैं दुनिया को बताना चाहता था मुझे गर्व है कि अमिल भाशा दुनिया के स्रिष्ट वासा दुनिया के सबसे पुरानी भाशा की मेरे देश की हमें गर्व करना आँ चाहिए अब देखें बड़े आराम से उत्तर भरत का व्यक्ति दोसा खाता है कि नहीं खाता है खाता है कि नहीं खाता है संबार भी बड़े मेजे से खाता है कि नहीं खाता है तब तो उसको उत्तर दक्षिन कुछ नज़र नहीं आता है दक्षिन में जाईए आप तो वहां परोड़ा सबजी भी मिल जाती है और बड़े चाव से लोग खाते हैं गर्व करते नहीं करते हैं कोई कोई तनाव नहीं होता है कोई रुकावट नहीं होती है जितनी सहस्ता से बाकी जिंदगी आती है उतनी ही सहस्ता से और मैं तो चाहूंगा हर किसी ने कोशिश करनी चाहिए कि अपनी माप्तु भाषा के उ अनन्द आएगा जब ऐसे व्यक्तिव को मिरोगे और दो वाक्य भी अगर आप उसकी भाषा में बोड़ोगे एकदम अपनापन हो जाएगा और इसलिए भाषा को बोज के रूप में नहीं है अब मुझे आद है मैं जब बहुत साल पहली के बार ते सामाजी काम में लगा था तो मैंने एक बच्ची को और मैंने देखा है कि बच्चों में भाषा को कैच करने की बड़ी गजब की ताकत होती है अड़ाप कर देते बहुत तेजी से तो मैं कभी है हमारी हां कैली को मिल के मद्दूर परिवार था कि एम्दाबाद में कभी उनके अब भोजिन के लिए जाता था तो तो वहां एक बच्ची थी वो कई भाषाय बोलती थी क्यों क्यों देख तो वो मद्दूरों की कॉलोनी थी तो कॉस्मोपोलिटी हिंदी उसकी माताजी केरल से थी पिताजी बेंगाल से थे पूरा कॉस्मोपोलिटी उने काण हिंदी चलती थी बगल में ये परिवार मराठी था और स्कूल जो होती थी वो गुजराती होती थी महरान था वो साटाइट साल की बच्ची बेंगाली मराठी मल्यालम हिंदी इतनी तेज गती से बढ़िया बोलती थी और गर्मयकर पाट लोग बैटे हैं इससे बात करने तो बंगाली में करेगी इससे करेगी तो मल्यालम में करेगी इससे करेगी तो गुजराती में करेगी आट-दे साल की बच्ची थी यहनु उसकी उसकी प्रतिभा खिल रही थी और इसलिए मेरा तो आपसे आगर रहेगा कि हमें अपना अपनी विरासत पे और मैंने तिस बारलाल के लिए से भी कहा था पंच प्राण की बात अपनी विरासत पे हमने घर्व होना चाहिए और हमें पुर्वजों ने ऐसी भाषा हमें पिए यह हर हिंदुस्तानी को गर्व होना चाहिए हर भाषा पे गर्व होना चाहिए बहुत बहुत धन्यवाद माननी ये प्रधान मंत्री जी भाभा शिकतापर आपके मार्ग दर्शन के लिए धन्यवाद Honorable Prime Minister Sir, from the historically acclaimed city of Katak, Sunanya Tripathi, who is a teacher, requests your directions on an important matter. Ma'am, please ask your question. नमस्कार, माननिय प्रधानमंत्री शिनरेंद्र मोदी जी, मैं सुनेना त्रिपाथी विश्णमूर्थी वाल स्कूल कटक ओडिसा से हूँ. मेरा प्रश्न यह है कि कक्षिया में विद्यार्थियों को रूची पुन पढ़ाई के लिए कैसे आकरशित करें तथा जीवन का सार थक मुल्य कैसे सिखाएं, साथ ही कक्षिया में अनुसाशन के साथ पढ़ाई को रोचे कैसे बनाएं, धन्यबाद. Honorable Prime Minister Sir, Sunanya Tripaathi wishes your guidance on motivating students for taking interest in academics. Honorable Prime Minister Sir. यहने सवाल टीचर का था? जी सरी था ना? देखिए, आजकाल अनुभव आता है, कि टीचर अपने में खोई रहते हैं. आजकाल अनुभव आता हैं, कि टीचर अपने में खोई रहते हैं. आप यह तो मेरे आज़ा वाक्ये बोला, आपने पकड़ लिया. वो एक निश्चीत, स्रिलेबस्त, बीस मिनिट, तीस मिनिट बोलना है, आपना कड़कड़ बोल देते हैं. और फिर इसमें कोई हिलेगा इधर उधर, तो देखा होगा आपने, मैं तो मेरे अपने बच्पन के अनुभव के बार बता, तो आजकाल तो टीचर अच्छे होते हैं, मेरे जमाने में शाइद ऐसा नहीं होगा. इसलिए मुझे टीचरों के आलोचना करने का हक नहीं है, लेकिन कभी-कभी मैं देखा था कि टीचर जो तैयारी करके आए हैं, और अगर वो भूल गए, तो चाहते नहीं कि बच्चे पकड़ लें उनको, उन बच्चों से छिपाना चाहते हैं, तो वो क्या करते हैं, एकार करते हैं, एक खड़ा हो जाओ, क्यों एसे बठाए है, क्यों एसा कर रहा है, क्यों धिकना कर रहा है, यहने पूरी पांसाथ मिनिट उसमें लगा देंगे, इतने में अगर विशे याद आ गया, तो गाड़ी बापिस आएगी, वरना फिर मानों कोई हस पड़ा, उसको पग है रहा हुआं, अज आयगको, आज भी हैसा ही होता है, यहले हैं, कर नहीं हुआ है, अब तो टीचर बहुत अच्छे बाता है, आपने देखा होगा, टीचर भी मोबाइल फोन पे अपना सिल्लिबस लेका आता है, मोबाइल देखकर के पड़ाता है, यहले हैं, अशा करता ह तो वो हाथ से निकल जाता है, वो खोटता रहता है, क्यों उसने पूरी तरह टेकलोलोजी को सिखा नहीं है, जरूरी दो चार चीजे सिख लिए और इधर उर उंगली अड़ गई, तो फिर वो डिलीट हो जाता है, या खिसक जाता है, हाथ नहीं लगता है, बड़ा परिशान हो जाता है, शर्दियों में भी पसे ना सुर जाता है, उसको लगता है कि ये बच्चे और उसके कारण, जिसकी अपनी कमियां होती है, उसका एक स्वभाव रहता है, दूसरों पर एक्ष्ट्रा रॉप जमाना, ताकि अपनी कमियां बाहर ना आए, मैं समझता हूँ, हमारे शिक्षक मित्रों ने, विद्ध्यारतियों के साथ जितना अपनापन बनाएंगे, विद्ध्यारती आपके ज्ञान की कसोटी करना नहीं चाहता है, ये हमारा ब्रम है, टीचर के मन में होता है कि विद्ध्यारती, आपको कोई सवाल पूस्ता है, तो आपकी एक्जाम ले र उसता है तो इमान के चलिए उसके अंदर जिग्यासा है आप उसकी जिग्यासा को हमेशा प्रमोट कीजिए उसकी जिग्यासा ही उसकी जिग्यासा ही उसकी जिग्यासा ही उसकी जिंदगी की बहुत बड़ी अमानत है किसी भी जिग्यासू को चूप मत कीजिए उसको टोक मत दीजिए उसको सुरिए आराम से सुरिए अगर जवाम नहीं आता है तो आप उसको कहिए देख बेटे तुने बहुत अच्छी बाप कही है और मैं तुम्हें जल्दबाजी में जवाब दूगा तो अन्याय होगा ऐसा करो हम कल बैठते हैं तुम मेरी चेंबर में आ जाना हम बाते करेंगे और मैं भी तुमको समझने की प्रहस करूँगा इस विचार तुम्हें कहा से आ जा और मैं भी कोशिश करूँगा इन बिट्विन मैं गर जा करके स्टड़ी करूँगा जड़ा गूगल पर जाओंगा इदर उदर जाओंगा पूछ लूँगा और फिर मैं तयार होकर क्या होगा फिर दूसरे दिन मैं उसको पूछूँगा अच्छा बही तुम्हें विचार आया कहा से इतना उत्तम विचार है इस उमर में कैसे आया तुम है उसको पुछकार तो फिर कहिए देख सचुछ पैसा नहीं है रियालिटी यह है उसको तुरंट स्विकार कर जेगा और आज भी स्टूडन्स अपने टीचर की कही हुई इसकी बात को बहुत मुल्यवान समगता है अगर एकाथ एकाथ गलत बात बता दी एकाथ गलत बात बता दी तो उसकी जिंदगी में वो रजिस्टर हो जाती है और इसलिए बात बताने से पहले समय लेना बुरा नहीं है हमने बाद में भी बताएं तो चलता है दूसरा डिसिप्लीन का सवाल है क्लास में कभी-कभी टीचर को क्या लगता है अपना रुभाव पैदा करने के लिए जो सबसे दूरुबल स्टूडन्ट होता है उसको पुछे कि बताओं तुम समझे के नहीं समझे तो अब आब करता रहेगा है तू तुम में चरहें तो फिर दांट देंगे मैं इतनी महानत कर रहा हूँ इतना पढ़ा रहा हो तुमको पूछ समझ नहीं आ रही है अगर मैं टीचर होता तुम करता हैं जो बहुत ही अच्छे ब्राइट स्टुडन्ट है उनको कहता अच्छा बताओ भें तुम कैसे समझे इसको बढ़िया समझाएगा तो जो नहीं समझ रहा है वो स्टूरेंट की भाषा अच्छी तरह समझेगा तो उसको समझा जाएगा और जो अच्छे स्टूरेंट है उनको मैं प्रतिष्ठा दे रहा हूं तो अच्छे बनने की कॉम्पटिशन शुरू होगी स्वाभावी कृते कॉम्पटिशन शुरू होगी दूसरा जो इस प्रकार चे अनुशासन में नहीं है ध्यान केंद्रित नहीं करता है क्लास में भी कुछ रूज और एक्टिविटी करता है टीचर अगर उसको अलग बुलाने है अलग बुला करके बात करें प्यार से बात करें देख्या कल कितरा बढ़िया भी शेयरा अब तुम खेल रहे थे अब चलो आज खेलो मेरे सामने खेलो तुम्हें में जाएगा मैं अब देखूं क्या खेलते थे अच्छा बताओ तुम यह खेलने का काम बाद में करते और तुमने ध्यान दिया उता फाइदा होता ही नहीं होता उससे अगर संवाध करते तो उसको एक अपनापन मैसूस होता वो कभी इंडिसिप्लिन नहीं करता जी लेकिन उसके इगो को तो फिर दिमाग फट गएगा कुछ लोग चतुराई भी करते हैं चतुराई भी कभी कभी कान आती है जो सबसे सरारती लड़का होता है उसको मोनीटर बना जेते हैं बनाते हैं ना मोनीटर बन जाता है तो उसको भी लगता है यार मुझे तो ठोड़ा ठीक से वहवार करना पड़ेगा तो वो फिर खुद को अपने आपको जड़ा ठीक करता है और सब को ठीक रखने के लिए अपने आपको एड़्यस करता है अपनी बुराईयों को कंट्रोल करने कोशिश करता है शिक्षक को प्रिय होने का प्रयांस करता है और अल्टीमिल्टी परणामी आता है उसकी जिंदगी बदल जाती है और उसके माध्यम से क्लास्रूम का इंवार्मेंट भी सुधर जाता है तो अनेक तरीके हो सकते हैं लेकिन मैं मानता हूं कि हमें डंडा लेकर के डिस बहुत बहुत धन्यवाद का समाधान चाहती है माम कृपय अपना प्रश्न पूछिए गुद मॉर्निंग ओनुरेबल प्राइम मिनिस्टर मैसल्फ सुमन मिश्रा सर आइ सीक यूर अड्वाइस और हाओ शुड़ स्टूडिन बिहें इन सोसाइटी थैंक यू सर दन्यवाद मैम मानिनी प्रिधान मंत्री जी स्टूडन सोसाइटी में कैसे बिहें करें यही पुछना है ना आपको मैं समझता हूं कि इसको थोड़ा अलग दाइरे में रखना चाहिए है हम किस सोसाइटी की बात करते है जो हमारा सरकल है वो जिनके बीच हम बैठते उड़ते हैं कभी अच्छी बुरी बातों में टाइम बिताते हैं तेलिफोन पर गंटे बिता जेते हैं अगर उस लिमिटेर वरतुल की बात करते हैं तो तो आप बच्चे को जैसा कहोगे वैसा यहाँ जूते पहन करके आओ यहाँ जूते निकालो यहाँ इस जंग से विवार करो यहाँ उस जंग से करो ऐसा आप कह सकते हैं लेकिन हकिकत यह है को उसको एक घर के दाइरे में बंद नहीं रखना है उसको उसको समाज में जितना व्यापक उसका विस्तार हो होने देना चाहिए मैंने तो कभी कहा था शायद परिक्षा पर चर्चा पर ही कहा कहीं और कहा मुझे आप नहीं है मैंने कहा था कि दसवी बानवी की एक्जाम के बाद कभी बच्चे को पहले अपने स्टेट में उसको कहो लो यह पैसे तुम्हें इतना देते हूं और पांच दिन के लिए जगा के घुम करके बापिस आओ और वहां के फोटो वहां का वरनन सब लिकर करके लिए आओ फैको उसको हिम्मत के साथ आप देखिए वो बच्चा बहुत कुछ सिक करके आएगा जीवन को जान करके उसमें विश्वात बढ़ेगा फिर वह आपको यह नहीं चिलाएगा औ और बारवी का है दुसकों को तुम राज्य के भार जाकर को आओ देखिए ये तने पैसे हैं ट्रेन में जाना है विदाउट रिजर्विशन जाना है सावान इतना होगा ये तुझे खाना दे दिया है जहाओ इतनी चीजे देखकर क्या आओ और आकर के सब को समझाओ आपन सचमुचम अपने बच्चों का ट्रायल लेते रहना चाहिए उनको समाथ के भिन भिन बर्गों में जाने के लिए प्रेदित करना चाहिए उसको कभी पूछाना चाहिए कि तुम्हारी स्कूल में इस बच्चे ने इस पार कबड़ी में अच्छा खेला ता तुम उसको मिले क्या जाओ उसकी घर जाके मिलके आजाओ फलाने बच्चे ने विज्ञान मिले में अच्छा काम किया ता तुम जाकर के मिलके आए क्या अरे जाओ जारा मिलकर क्या हो उसको उसकी उसका विस्तार करने का उसको अपको अवसर देना चाहिए उसको आप ऐसा करना चाहिए वह ऐसा करना चाहिए, ये करना चाहिए, वो नहीं करना चाहिए, क्रिपा करके उसको बंधनों में मद बांधिये, आप मुझे बताइए, कोई ये फर्मान निकाले, कि अब पतंगों को, पतंगे बोलते हैं ने, पतंगों को उनिफर्म पहनाएंगे, तो क्या होगा, क्या होगा, क्या होगा, कोई लोजिक है क्या, हमें बच्चों का विस्तार होने देना चाहिए, उनको नए नए दारिये में ले जाना चाहिए, मिलवाना चाहिए, कभी हमें भी ले जाना चाहिए उसको, हमारी हाँ लानी जगा पर जाना ये क्यों होता था इसका अपना एक आनंद होता है उसके एक समस्कार होते हैं एक जीवन की रचना बनती है हम अपने दाइरे में बच्चों को बंद मत करें हम जितना ज्यादा उनका दाइरा बढ़ाएंगे हमारा ध्यान रहना चाहिए हमारा ध्यान रहना चाहिए कि उसकी आदत कहीं खराप तो नहीं हो रही है कमरे में खोया हुँ तो नहीं रहता है उदासिन तो नहीं रहता है पहले भोजन पर बैरता था तो कितनी हसी मजा करता था आजकल हसी मजाग बन कर दी क्या प्राब्लेम है माबाप को तुरंट स्पार्क होना चाहिए ये तब होता है जब बच्चों को वो एक अमानत के रूप में इश्वर ने उसको एक अमानत दी है इस अमानत का सवरक्षन सवर्दन उसका दाईत्व है ये भाव अगर होता है तो तेरी जीन की मैसा होगा तो फिर बात बिगड़ जाती है और इसलिए आवश्यक्ता यही है कि खुले पंसे हमें समाज के विस्तार की तरफ उसको ले जाने का प्रयास करना चाहिए उसको जीवन की भिंद भिंद चीजों में जूडने के लिए प्रेरित करना चाहिए मैं त कहां का रहने वाला है कहां से निकला इस दंदे में कैसे आ गया क्यों सिखा चलो मुझे समझाओ उसको पूछ कर क्या हो उसकी सम्वेदना जग जाएगी जी वो क्यों यह काम कर रहा है जानना सिखना सहज बन जाएगा कोशिश करनी चाहिए कि आपके बच्चों का विस्ता जादा हो वो बंधनो में न बन जाएगा उसको खुला असमान दीजिए उसको आउसर दीजिए वो समाज में टाकत बन के उबरेगा बात बात धने बात जल दिए प्रमोब्ट सांसरा तैक उनौरल ठर आल शिर्कार बे-डाफ चिर्छी आजिए एक?」 प्रलॉन मेनार है उन्य रृम्री थरन है इंसेटिते हैं और में टाल साली सिर्वाइवन परक्रवें टेर्वार्थ था इंठाल इंचिस इंट पिछारबस करेंचिता हैं that will forever resonate within our hearts. We extend our deepest thanks and gratitude to the Honorable Prime Minister for gracing this hall with his presence and infusing us with his radiant spirit. Pradhan Mantriji Dwarah Parikshah Pe Charcha Ne हमारे जैसे करोडों बच्चों की बेचैनी, घबराहट एवं हार मानने की प्रवर्ती को उत्साह, उमंग एवं सफलता की ललक में बदल दिया है. धन्यवाद माननिय प्रधान मंत्री जी, कोटी कोटी धन्यवाद. आप सबका भी बहुत बहुत धन्यवाद और मैं जुरू चाहूंगा कि हमारे विद्यार्फी, हमारे अभिभावक, हमारे टीचर्स, ये अपने जीवन में ताय करें, कि परिक्षा का जो बोज बढ़ता चला जा रहा है, एक मातावन क्रियेट हो रहा है, उसको जितना ज्यादा हम डाइलूट कर सकते हैं करना चाहिए, जीवन का उसको सहज हिस्सा बना जेना चाहिए, जीवन का एक सहज क्रम बना जेना चाहिए, अगर ये करेंगे, तो परिक्षा आपने आपके उत्सों बन जाएगी, हर परिक्षा का जीवन उमंग से भर जाएगा, और ये उमंग उतकर्ष की गारंटी होता है, उस उतकर्स की गारंटी उमंग में है उस उमंग को लेकर के आप चले यही मेरी आपको सुब्तामनाय है बहुत बहुत धन्यवाद